हेलो, क्या हाल है? 11 सितंबर दिन सोमवार, आइए बात करते हैं। मुख्य समाचार में देश की तमाम बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और आसपास के जिलों में रविवार रात से हो रही भीषण बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया। कई घरों में पानी घुस आया है। निचले इलाकों में हालात बद से बदतर हो गए हैं। जलभराव के चलते वाहन पानी में डूब गए हैं। लोगों को अब घरों के फर्नीचर आदि के खराब होने का खतरा सता रहा है। शहर के मुख्य मार्गों पर पानी भरने से तालाब का रूप ले लिया है। कई जगहों पर पीने के पानी का भी संकट खड़ा हो गया है। राजधानी के कई इलाकों में 10 से 12 घंटों से बिजली नहीं आ रही है, जिससे लोगों का जीना मुहाल है। कुछ एक जगह पर बिजली गिरने से इमारतों को भी नुकसान पहुँचा है। लखनऊ में बारिश के चलते स्कूल और शैक्षणिक संस्थानों को बंद कर दिया गया है। रेलवे ट्रैक पर पानी भरने से रेल सेवा भी बाधित हुई है। साथ ही कई जगहों पर घर गिरने की भी घटनाएँ सामने आ रही हैं। शासन और प्रशासन से जुड़े लोग पूरी तत्परता से राहत कार्यों में जुट गए हैं। 12 सितंबर तक ऐसा ही रहेगा। मौसम आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक उत्तर प्रदेश में 12 सितंबर तक मौसम ऐसा ही रहेगा। 13 से मानसून की सक्रियता में कमी आएगी। पश्चिमी इलाकों में बारिश की तीव्रता घटेगी। उधर प्रदेश में जारी धीमी तेज बारिश के बीच शनिवार शाम से रविवार शाम तक मुरादाबाद में सर्वाधिक बरसात रिकॉर्ड की गई, जबकि बीते 24 घंटे से प्रदेश में कहीं भारी तो कहीं मध्यम बरसात रुक रुक कर जारी है। इन जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी। मौसम विभाग लखनऊ, बाराबंकी, गोंडा, लखीमपुर खीरी, हरदोई और सीतापुर में आंधी तूफान का रेड अलर्ट जारी किया है। वहीं बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर व आसपास के इलाकों में भारी बरसात को लेकर ऑन रेंज अलर्ट जारी किया है।
ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।